दोस्तों, आपके पास मलाई तो बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन आपका desi ghee कम निकलता है। आखिर ऐसा क्यों होता है? इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूँ, जिससे आप थोड़ी सी मलाई में बहुत ही ढेर सारा desi ghee निकाल सकते हैं, क्योंकि लगभग नब्बे प्रतिशत लोगों को desi ghee निकालने का सही तरीका नहीं पता होता है। वो मलाई तो ढेर सारी इकट्ठी कर लेते हैं, लेकिन घी उनका बहुत ही कम निकलता है। तो इस वीडियो में मैं जो आपको सीक्रेट बताने वाला हूँ, जो भी आपको तरीका बताने वाला हूँ, एक बार आप इस तरीके से desi ghee निकाल के देखिए, आपका desi ghee बहुत ही ढेर सारा निकलेगा, एकदम असली और बाजार से भी ज्यादा टेस्टी। दोस्तों, desi ghee निकालने के लिए सबसे पहले आपको मलाई इकट्ठी करनी होगी। मलाई आप तीन चार दिन इकट्ठी करके रख लीजिए, इसके बाद आपका desi ghee बहुत ही ढेर सारा निकल जाएगा। अब सबसे पहले हमने मलाई को इकट्ठा कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसे या तो हैंड ब्लेंडर से चलाएंगे या फिर आपके पास अगर मिक्सी है तो आप मिक्सी से भी चला सकते हैं। तो मैंने एक इलेक्ट्रिक वाला ब्लेंडर ले लिया है, ये बहुत ही सस्ता मैंने ऑनलाइन मंगाया था। इसका मैं अनबॉक्सिंग बहुत ही जल्दी चैनल पर डालने वाला हूँ। तो इससे हम अच्छी तरीके से इस तरीके से लगभग छह सात मिनट इससे इससे चलाएंगे तो ये गाढ़ा हो जाएगा। तो इस तरीके से आप चलाएंगे तो आप देखेंगे ये बहुत ही जल्दी गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। अब दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, अगर आप दूध में ज्यादा मलाई जमाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना होगा। तो दोस्तों, अगर आप चाहते हैं दूध में ज्यादा मलाई जमे तो इसके लिए आप फुल cream वाला दूध लेके आइए। इसके बाद आप उसको गर्म करने के लिए रख दीजिए, जैसे कि आप नॉर्मली गर्म करते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको आपके पास जो भी बर्तन है आप उसमें थोड़ा सा पानी डालिए, हल्का सा बूंद भर, और इसके बाद आपको दूध उसमें डाल के उबालने रख देना है। जैसे कि दूध में एक उबाल आ जाए, इसके बाद आप क्या करिए, आप गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर दीजिए। इसके बाद आप उसको छह सात मिनट तक अच्छी तरीके से हल्की आंच पर उबालिए और जो आपका दूध है वो नीचे नीचे हल्का सा उबलना शुरू हो जाएगा। इसके बाद आप उसे ठंडा करने के लिए रख दीजिए। इसके बाद अब जब आप उसको पूरी रात के लिए छोड़ देंगे, जब आप सुबह को उसकी मलाई निकालेंगे तो आप खुद देखेंगे आपकी मलाई बिल्कुल डबल निकलने वाली है। ये देखिए, ब्लेंडर से चलाते चलाते ये बिल्कुल cream की तरह हो चुका है। अब हम इसमें थोड़ा सा ठंडा पानी डालेंगे और इसके बाद यहाँ पर आपको इसे दोबारा से ब्लेंडर से चलाना शुरू कर देना है। अब आप देखेंगे जब आप इसे लगभग दस मिनट तक चलाते रहेंगे तो इसमें साइड में झाग आने शुरू हो जाएंगे। जैसे कि अभी ये cream है, लेकिन थोड़ी देर के बाद आप देखेंगे तो ये एकदम मक्खन की तरह बन जाएगा। तो आपको इसी तरीके से चलाते रहना है। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल मक्खन की तरह हो चुका है, लेकिन हमें इसे और गाढ़ा करना है। तो जैसे कि आप ब्लेंडर से अच्छी तरीके से लगभग दस मिनट तक इसको चलाते रहेंगे तो ये इस तरह का मक्खन की तरह बन जाएगा। जैसे कि ये मक्खन की तरह बन जाए, इसको आपको किसी दूसरे बर्तन में निकाल लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बिल्कुल मक्खन की तरह हो चुका है, एकदम से गाढ़ा गाढ़ा। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम इसे किसी एक बर्तन में लोट लेंगे। अब दोस्तों, इस तरीके से अगर आप बनाएंगे मतलब बहुत ही ज्यादा आपका घी बनने वाला है। इसमें अब हम थोड़ा सा पानी और मिला देते हैं। पानी मिलाने के बाद इसके बाद हम थोड़ी देर इसको और चलाएंगे। तो दोस्तों, आपने देखा होगा ये बिल्कुल नया तरीका मैं आपको बता रहा हूँ घी बनाने का। आपको मैं एक ऐसा सीक्रेट तरीका भी बताऊंगा जिससे कि आपका घी में और ज्यादा टेस्ट आ जाएगा। वो मैं आपको घी बनाते समय बताऊंगा। सबसे पहले हम इसको अच्छी तरीके से ब्लेंडर से चला लेते हैं। तो ये देखिए, हम ब्लेंडर से इसको चला रहे हैं, मक्खन की तरह ही हमें बनाना है। तो बस हम अब हमारा काम हो चुका है। आप देखेंगे बिल्कुल क्रीमी बना है ये।
ये देखिए, बिल्कुल सॉफ्ट। अब हम क्या करेंगे, इस तरीके से हमें इसमें जितना भी पानी है उसको हम हाथ से इस तरीके से दबा के निकाल देंगे। आप चाहें तो आप कपड़े की मदद से भी निकाल सकते हैं। फिलहाल हम हाथ से ही इस तरीके से पानी निकाल देंगे और सूखा हुआ हम दूसरे एक बर्तन में रख देंगे, क्योंकि अब हमें घी को पकाना होगा बनाने के लिए। तो इसी तरीके से हाथ से हम सभी जितना भी इसमें पानी है उसको निचोड़ देंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कितना सारी हमारी ये मलाई में से मक्खन निकल के आया है। तो चलिए अब हम घी को पकाना शुरू करते हैं। तो हम इसको बिल्कुल हल्की आंच पर पकाएंगे। आपको गैस की फ्लेम को हाई नहीं करना है, आपको बिल्कुल लो फ्लेम पे बनाना है, क्योंकि अगर आप हाई फ्लेम पर बनाएंगे तो आपका घी जल जाएगा। तो चलिए अब हमने इसको पकने के लिए छोड़ दिया है बिल्कुल लो फ्लेम पे। पकने में थोड़ा समय लगेगा। तो इसी तरीके से आप इसको पकाते रहिए और थोड़ी देर बाद आप देखेंगे इसमें से घी निकलना शुरू हो जाएगा। ये देखिए दोस्तों, हमारा घी बनना शुरू हो चुका है। अब मैं आपको एक ऐसा सीक्रेट तरीका बताऊंगा जिससे कि आपके घी में और ज्यादा टेस्ट आ जाएगा। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक छोटा सा पान का पत्ता, जो कि देसी तरीका है। अगर आप इसे घी बनाते समय इसमें डाल देंगे तो आपके घी का टेस्ट और ज्यादा बढ़ जाएगा। एक बार आप इसमें थोड़ा सा पान का पत्ता जरूर डाल के देखिए, आपको आपके घी में थोड़ा सा फ्लेवर भी अलग टाइप का मिलेगा और बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होता है पान का पत्ता, ये तो आपको पता ही होगा। तो हमने पान के पत्ते को desi ghee में डाल दिया है। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसे थोड़ी देर के लिए और पकने के लिए छोड़ देंगे। और दोस्तों इसके नीचे जो तैयार हो रहा है, जो मतलब जमा हुआ आपको नीचे दिखाई देगा, वो खोया होता है, उससे आप मिठाई भी बना सकते हैं। अब ये देखिए दोस्तों, हमारा एकदम असली घी बनके तैयार हो चुका है। ये बाजार से भी ज्यादा हंड्रेड परसेंट ओरिजिनल घी है। अब हम इसको अच्छी तरीके से छानेंगे। तो छानने के लिए हमने एक छलनी के ऊपर बिल्कुल बारीक कपड़ा रख दिया है। अब हमारा जो नीचे ये पानी टाइप का जा रहा है, ये आपको घी देखने को मिल जाएगा। ये बिल्कुल असली घी है, बाजार से भी ज्यादा हंड्रेड परसेंट ओरिजिनल, क्योंकि बाजार में बहुत ज्यादा डुप्लीकेट इस समय घी आ रहा है। तो आप इस तरीके से अगर मलाई से घी बनाएंगे तो आपका ढेर सारा घी बन जाएगा। अब दोस्तों ये जो पोटली में बचा हुआ है ये है मावा यानी कि खोया। इससे आप चाहें तो कोई मिठाई बना सकते हैं। और ये देखिए एकदम ओरिजिनल हमारा घी बनके तैयार हो चुका है, बहुत ही कम मलाई में और ढेर सारा। तो दोस्तों ये जो हमारा घी है लगभग एक किलो के करीब होगा। तो इसी तरीके से आप भी घर पे कम मलाई में ढेर सारा घी प्राप्त कर सकते हैं। अब दोस्तों अगर आप अपना वजन बढ़ाना चाहते हैं, अगर आप अपनी सेहत के लिए घी तैयार बाजार से लाने की सोच रहे थे, तो आप इस वाले घी को इस्तेमाल करिए, इससे आपको ज्यादा बेनिफिट मिलेगा, इससे आपका वजन भी तेजी से बढ़ेगा, क्योंकि desi ghee के कई फायदे होते हैं और जो पतले दुबले होते हैं उनको तो वजन बढ़ाने के लिए घी चाहिए ही होता है। तो मेरे चैनल पर वजन बढ़ाने के लिए कई वीडियो पहले से ही पड़ी हुई है। अगर आप अपना वजन बढ़ाना चाहते हैं तो आप हमारी उन वीडियो को देख सकते हैं, उन सभी का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं अगली नई वीडियो में।